Hello foodies, welcome to Rasoi ka swaad. आज जो recipe हम आपके लिए लेकर के आए हैं वो एक cookies की recipe है जो कि हमने बिना Butter के बनाई है। आजकल लॉकडाउन के टाइम में हमारे पास सामान बहुत कम हो गए हैं, लिमिटेड चीज़ों में हमें सारी चीज़ें बनानी हैं और अपने घर वालों को देनी है। बच्चे बड़े सभी इस टाइम घर में हैं तो उन्हें हर टाइम कुछ ना कुछ स्नैकिंग के लिए, खाने के लिए चाहिए होता है। तो ये बहुत ही अच्छे cookies हैं। देखिए मैंने तोड़ के आपको दिखाए हैं, ये देखने में कितने कुरकुरे लग रहे हैं, बहुत ही क्रंची बने हैं। इसके जो क्रैक्स हैं, बीच में पोज दिख रहे हैं, उससे देख के लग रहा है कि ये बहुत ही अच्छे बने हैं और ये बिल्कुल बेकरी स्टाइल में बन करके तैयार हुए हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बोल में हम डाल देंगे एक कप पिसी हुई चीनी। जो भी कप आप ले रहे हैं उसी कप से सारी चीज़ें मेजर करिएगा, चाहे वो आप ये मेजरिंग कप चाहे ले लें और नहीं हो तो आप जो चाय वाला कप होता है उसको भी ले सकते हैं या कटोरी भी ले सकते हैं। नाप आपकी एक जैसी होनी चाहिए। और इसमें हमने डाल दिया है एक cup vegetable oil. Vegetable oil बिना स्मेल वाला लीजिएगा। ये दोनों चीज़ें डाल करके हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये दोनों चीज़ें कंबाइन हो जाएंगी अच्छी तरीके से, तब हम इसमें डाल देंगे half teaspoon baking soda, one teaspoon baking powder और वन टीस्पून vanilla essence. ये तीनों चीज़ें डाल करके जब आप मिक्स करेंगे तो बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा, बिल्कुल जैसे जब हम Butter डाल करके मिक्स करते हैं वैसा टेक्सचर हो जाएगा इसका। जब ये क्रीमी टेक्सचर में हो जाए तब हम अपना जो maida, दो कप maida लिया है हमने, आप चाहें तो इसकी जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। दो कप हमने लिया है maida, इसको हम आधा आधा करके इसमें डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये जो फ्लार हमें तैयार करना है, डो जो हमें तैयार करना है, वो हमको बहुत ज़्यादा गूंथना नहीं है। रोटी या पराठे के आटे की तरह से हम इसको गूंथ करके तैयार नहीं करेंगे। बस सारी चीज़ें हमें कंबाइन करके इकट्ठा करनी है कि सब चीज़ें इकट्ठा हो जाएं। ये सारी चीज़ें थोड़ी देर में आप जब इसको एक साथ करिएगा तो थोड़ी देर में ये सारी चीज़ें इकट्ठा हो जाएंगी। इनके मीडियम साइज़ के बॉल बना करके रख लीजिए और अब इसको फ्लैट करके चाहिए तो आप Butter पेपर भी इसके ऊपर लगा सकते हैं और नहीं तो इसको इसी तरीके से रोलिंग पिन से यानी बेलन से आधा इंच की थिकनेस रखते हुए हम बेल लेंगे। जब हम बेल रहे होंगे तब हम अपना माइक्रोवेव, जो भी गैजेट आप यूज़ कर रहे हो, अगर आप Oven यूज़ कर रहे हैं तो Oven को आप एक सौ सत्तर डिग्री पे प्री हीट कर लीजिए। माइक्रोवेव यूज़ कर रहे हैं तो माइक्रोवेव को आप एक सौ अस्सी डिग्री पे, और अगर आप कढ़ाई में बनाने जा रहे हैं तो कढ़ाई में एक रैक रख लीजिए और उसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रख करके प्री हीट कर लीजिए। दस मिनट के लिए हमें प्री हीट करना है। हमने जो ये रोटी बनाई है ये हमारी आधी इंच की बिल चुकी है। अब हमने किसी भी मोल्ड का यूज़ नहीं किया है।
किसी भी Cookie कटर का यूज़ नहीं किया है इस Cookies को कट करने के लिए। आपने देखा मैंने चाकू से किस तरीके से बराबर में करते हुए स्क्वायर शेप के Cookies तैयार कर लिए हैं। अगर आपके पास Cookie कटर ना हो तो आप इस तरह से Cookies बना सकते हैं और अगर Cookie कटर हो तो अपने हिसाब से, अपने शेप के हिसाब से आप उसको कट कर लीजिए। अगर आप इन दोनों चीज़ों में कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप किसी छोटी कटोरी या किसी ढक्कन से भी इसको कट कर सकते हैं। अब हम आपको दिखाएंगे कि आप इसमें किस तरह से अलग अलग तरह की डिज़ाइन भी बना सकते हैं। इसको हमने जो है ये टूथपिक ली है। टूथपिक को ऐसे स्लांटेड रखते हुए हल्का हल्का दबाइए तो इसमें बहुत अच्छी सी लाइंस बन जाएंगी। इसी तरीके से आप चाकू से, चाकू का जो आगे का और पीछे का डिज़ाइन होता है उससे भी आप इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं। इन Cookies को आप जो Baking ट्रे है उसके ऊपर, अगर आप कढ़ाई में बनाने जा रहे हैं तो कढ़ाई में एक थाली ले लीजिएगा या प्लेट ले लीजिएगा, उसके ऊपर फॉइल लगा दीजिएगा और इस तरीके से उसको थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे करते हुए हम प्लेस कर देंगे। और अगर Oven या माइक्रोवेव में रख रहे हैं तो जो ट्रे होती है उसको ग्रीस कर लीजिए और ग्रीस करके उसके बाद इसमें रखेंगे। जो Cookies आप रख रहे होंगे उनको थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे रखिएगा क्योंकि अभी ये डबल हो जाएंगी साइज़ में, काफ़ी फूलती हैं और फैल भी जाती हैं, तो डिस्टेंस मेंटेन रखिएगा। इन Cookies को आप जिस भी गैजेट में बना रहे हैं उसका टेम्परेचर वही रखिएगा। जैसे ओ टी जी में हम एक सौ सत्तर डिग्री पे बेक करेंगे, माइक्रोवेव में एक सौ अस्सी पे करेंगे और अगर आप कढ़ाई में रख रहे हैं तो कढ़ाई की फ्लेम बिल्कुल लो रख दीजिएगा। और इसको हमें बारह से पंद्रह मिनट के लिए बेक करना है तीनों चीज़ों में। जो भी गैजेट आप यूज़ कर रहे हैं उसमें आप सिर्फ बारह से पंद्रह मिनट के लिए ही बेक करिएगा। कढ़ाई में बेक करते हुए आपका ऊपर का कलर बहुत अच्छा नहीं आएगा, लेकिन आप बारह से पंद्रह मिनट से ज़्यादा इसको मत बेक करिएगा, नहीं तो आपकी Cookies कढ़ाई में जल जाएंगी। देखिए हमारी Cookies पंद्रह मिनट के बाद बिल्कुल बन करके तैयार हो गई हैं। बहुत गर्म है तो इसीलिए आप इसको तुरंत मत निकालिएगा। पाँच मिनट के लिए इसको ट्रे पे ही रेस्ट करने दीजिएगा। फिर उसके बाद इसको निकाल करके एक वायर रैक पे रख दीजिएगा। जब ये अच्छी तरह से ठंडी हो जाए तब इनको आप सर्व करिएगा। दूध या चाय के साथ इन्हें सर्व करिए, कॉफ़ी के साथ सर्व करिए। और जो बची हुई Cookies हैं उनको निकाल करके जब पूरी तरह से ठंडी हो जाए तो आप एक एयर टाइट जार में रख दीजिए। देखिए मैं तोड़ करके आपको दिखाती हूँ, पीछे से भी दिखा रही हूँ कितनी अच्छी जालियाँ पड़ी हैं इसमें। पीछे से देखिए कितनी अच्छी जालियां पड़ी हैं और ये टूटने के बाद भी बहुत अच्छा दिख रहा है, अंदर बहुत अच्छी जाली पड़ी है। इसका मतलब कि हमारा बिस्किट बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, होप करती हूँ आपको recipe अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा, recipe को शेयर करिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.